अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अली है और दोस्तों आज हम करने जाएंगे comparison newly launch Infinix Note 12 VIP का। इससे पहला जो किंग है ना वो भाई है Redmi Note 10 Pro, जो कि स्टिल डेढ़ साल से इस प्राइस सेगमेंट में रूल कर रहा था। आज की इस वीडियो में करते हैं कंपेयर कभी कौन सा फोन जो है वो still value for money device है और कौन सा फ़ोन किस कैटेगरी में बेटर है। और आज के इस comparison के बाद आप एटलीस्ट डिसाइड कर पाओगे कि अगर आप प्राइस पचास हज़ार से पचपन हज़ार रुपये में कोई डिवाइस ढूंढ रहे हो, न्यूली लॉन्च फ़ोन कितना टक्कर दे पाएगा पहले वाले किंग को। इसके बाद आप कोई भी प्रोडक्ट इनमें से बाय कर सकते हो। वीडियो कहीं भी हेल्पफुल लगती है लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब के साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। अब मैं आपको ज़्यादा बोर नहीं करता, वीडियो शुरू करते हैं। ओके दोस्तों, comparison स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले प्राइस। अब Infinix Note 12 VIP को एडवांटेज आता है कि ये आपको छप्पन हज़ार रुपये के इनवाइस रेट है, मार्केट में बावन से चौवन हज़ार रुपये की रेट में मिल जाता है। आठ जी बी दो सौ छप्पन जी बी वाला वेरिएंट मिलता है। लेकिन वहीं पर अगर हम Redmi Note 10 Pro की बात करते हैं तो इस टाइम पाकिस्तानी मार्केट में सिर्फ छः जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी वाला वेरिएंट है, जो कि बावन हज़ार रुपये की रिटेल प्राइस है और ऑनलाइन पचास हज़ार पचास हज़ार पाँच सौ रुपये मिल जाता है। ऑनलाइन बाय करने में इंटरेस्टेड हूँ इस वीडियो के बाद तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो प्राइस का एडवांटेज और वेरिएंट का एडवांटेज जो है ना वो Infinix Note 12 VIP को जाता है। उसके बाद कंपेयर करते हैं कुछ भाई डिज़ाइन लैंग्वेज को। अब नो डाउट यहाँ पर आज जो लेटेस्ट लुक चल रही है वो एक फ्लैट बॉक्सी डिज़ाइन वाली चल रही है। Note 12 VIP जो है वो ज़्यादा बेहतर नजर आया मुझे। इवन जो रियर साइड पर कैमरा का जो लेआउट है वो भी मुझे ज़्यादा बेटर देखने को मिला। हाँ, दोनों फोन्स की build quality की बात करते हैं तो रियर पर ग्लास build quality लेके आते हैं। जो Redmi Note 10 Pro है ये गोरिल्ला ग्लास 5 को लेके आता है। रियर साइड से थोड़ा सा कर्वी है, पुरानी लुक जरूर प्रोवाइड करता है। और उसके साथ साथ अगर Infinix की बात करते हैं तो रियर साइड पर आपको जो है एरोस्पेस ग्रेड ग्लास जो है वो आपको देखने को मिलता है। स्मजेस दोनों ही फोन्स के ऊपर नहीं पड़ते, स्क्रैचेस ज़रा कम गेन करने वाले हैं, कैमरा लेआउट्स का ज़रा डिफरेंस होगा, तो डिज़ाइन की पर्सपेक्टिव आप पे छोड़ देता हूँ। लेकिन जो Infinix Note 12 VIP है ये ज़रा चौड़ा फ़ोन यूज़ जो फील होगा और वहीं से आपको इन हैंड फील थोड़ी सी प्रीमियम प्रोवाइड करता है redmi का जो है Note 10 Pro। Durability के हिसाब से यहाँ पर दोनों ही फोन्स आपको जो है ना वो ओके देखने को मिलेंगे। दोनों ही फोन्स का फ्रेम जो है वो प्लास्टिक का है। थिकनेस जो Infinix Note 12 VIP है इसकी 7.89 mm की है और Redmi Note 10 Pro की 8.11 mm की है। थिकनेस के हिसाब से आपको ज़्यादा फील होने वाला नहीं है क्योंकि Redmi Note 10 Pro rear side से कर्व है, थिन आपको फील होगा लेकिन थिक रियलिटी is reality. वहीं वेट को अगर करते हैं तो in hand feel light weight feel होता है मुझे Infinix का Note 12 VIP। 199 ग्राम का हालांकि वेट है, लेकिन वहीं पर हमारा 193 ग्राम का वेट लेके आता है Redmi Note 10 Pro। But मुझे इन हैंड फील में Infinix Note 12 VIP जो है वो ज़्यादा बेटर लगा है। इवन अगर बटन प्लेसमेंट्स की बात करते हैं तो ऑलमोस्ट आपको एक जैसी ही लोकेशन देखने को मिलती है। एक साइड पर जो है वो ऑन ऑफ की या फिंगरप्रिंट सेंसर साथ वॉल्यूम रॉकर कीज़ हैं, लेकिन Redmi Note 10 Pro की जो कुछ पोर्ट्स हैं वो आपको ऊपर वाली साइड पे मिलती हैं, जहां पर आपको I R blaster, speaker grill, एक एक्स्ट्रा स्पीकर ग्रिल भी मिलती है। साथ के साथ आपको एक 3.5 का जैक देखने को मिल जाता है। सिम ट्रे दोनों की एक ही लोकेशन में या बॉटम की साइड पे टाइप सी की कनेक्टिविटी है दोनों ही फ़ोन्स के अंदर माइक की लोकेशन है। बस जो infinix का note 12 vip है, इसका जो 3.5 का जैक है वो आपको बॉटम साइड की साइड पे देखने को मिल जाता है। तो डिज़ाइन लैंग्वेज में एडवांटेज देना चाहूँगा थोड़ा सा, क्योंकि एक फ्यूचरिस्टिक और एक लेटेस्ट लुक है Infinix Note 12 VIP। अब बात करते हैं कुछ डिस्प्लेस की। अब डिस्प्ले में नो डाउट दोनों ही फोन्स इस प्राइस सेगमेंट में आपको AMOLED पैनल ऑफर करते हैं। 1080p का रेजोल्यूशन आता है, 6.67 इंचेस का स्क्रीन साइज है Redmi Note 10 Pro में। वहीं पर 6.78 इंचेस का आपको जो स्क्रीन साइज है वो हमारे infinix के Note 12 VIP में मिलता है। 1080p resolution, 86% के स्क्रीन टू बॉडी रेशियो, 120 हर्ट्ज दोनों ही फोन सपोर्ट करते हैं। बट टच सैम्पलिंग में 360 हर्ट्ज के टच सैम्पलिंग के साथ Infinix Note 12 VIP को एक एडवांटेज जाता है। लेकिन यहाँ पर कुछ चीज़ों को अगर कंपेयर करते हैं तो Infinix Note 12 VIP में आपको 10 बिट कलर की सपोर्ट मिलती है, जो कि आपको Redmi Note 10 Pro में नहीं मिलती। वहीं पर Redmi Note 10 Pro का एडवांटेज ये कि आप HDR की सपोर्ट, आपको HDR कंटेंट कंज्यूम करना है वो आप Redmi Note 10 Pro में कर सकेंगे। उसके अलावा अगर बात करते हैं कुछ डिस्प्ले प्रोटेक्शन की, तो Redmi Note 10 Pro को एडवांटेज आता है, गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन है। Infinix ने मेंशन नहीं किया कि कौन सा ग्लास लगाया कौन सा नहीं। ऑल दो टच दोनों ही फोन्स के स्मूथ और रिस्पॉन्सिव निकल कर आते हैं। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ नोटिस करने वाली बात यह है कि जो पंच होल का कटआउट Redmi Note 10 Pro का है वो ज़्यादा छोटा, मतलब माइनर आपको डॉट मिलता है, जो कि आपका एक्सपीरियंस ज़्यादा बेटर प्रोवाइड करेगा। Infinix के जो पंच होल कटआउट है ये बड़ा है, ऊपर वाले बेजल्स भी प्रोमिनेंट है, ऑल्दो चिन कम है, लेकिन आपको जो बेजल्स हैं, साइड बेजल्स और ऊपर वाले बेजल्स Infinix के फ़ोन में ज़्यादा देखने को मिलेंगे। उसके साथ साथ ही दोनों फोन्स ऑलवेज ऑन डिस्प्ले जो है वो सपोर्ट करते हैं। 10 सेकंड का आपको देखने को मिलता है, लेकिन Infinix में सेटिंग में थोड़ी बहुत चेंजिंग है, आपको जो है वो कस्टमाइजेशन के ऑप्शन ज़्यादा नहीं मिलेगी। Redmi Note 10 Pro में देखने को मिल जाती है। उसके साथ साथ ही पीक ब्राइटनेस की बात बात करते हैं तो 1200 का पीक ब्राइटनेस निट्स हमें जो है वो Redmi Note 10 Pro में मिलता है। डे लाइट की विजिबिलिटी Redmi Note 10 Pro की बेटर होगी। 700 का पीक ब्राइटनेस निट्स जो है हमें Infinix के Note 12 VIP में देखने को मिलता है। तो डे लाइट में यहाँ पर Redmi Note 10 Pro better होने वाला है। बाकी अगर इंडोर लाइट की विजुअल एक्सपीरियंस की बात करूं, Redmi Note 10 Pro का जो डिस्प्ले है वो थोड़ा सैचुरेटेड टाइप का होगा, लाइक आपको जो कलर है वो थोड़े से बूस्ट देखने को मिलेंगे और इनकी सेटिंग में आपको जो है वो डिस्प्ले की कस्टमाइजेशन भी बहुत सारी देखने को मिल जाती है। वहीं पर Infinix Note 12 VIP की बात करते हैं तो सिर्फ 10 बीट का एडवांटेज आता है। उसके अलावा आपको जो विजुअल एक्सपीरियंस है नॉट बैड, लेकिन अगर मैं दोनों ही फोन्स को साइड बाय साइड कंपेयर करता हूं तो मेरा विजुअल एक्सपीरियंस ज़्यादा बेटर रहा Redmi Note 10 Pro से। इवन पंचोल का कटआउट भी छोटा है तो एक्सपीरियंस ज़्यादा बेटर कर देता है और गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन मिलती है तो ये भी चीज़ हमें ठीक देखने को मिलती है। आ, लेकिन टच सैम्पलिंग से Infinix के Note 12 VIP में भी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट नजर आई है। बट यहाँ क्लियरली अगर मैं चूज़ करूँगा इन दोनों ही फ़ोन में से कोई डिस्प्ले तो मैं Redmi Note 10 Pro की तरफ जाने वाला हूँ। बात करते हैं कुछ Performance की। अब यहाँ पर काफ़ी लड़ाई होने वाली है बिकॉज अनफॉर्चुनेट इस रेंज के अंदर अब MediaTek Helio G96 ही आ चुके हैं। Redmi Note 10 Pro एक वाहिद फ़ोन है इस टाइम जो कि seven thirty two G के साथ अवेलेबल है। और वहीं पर हमारा जो Infinix Note 12 VIP है, MediaTek Helio G96 के साथ आता है। एक तो फैब्रिकेशन प्रोसेस का डिफरेंस होगा, जो MediaTek Helio G96 है वो हम तीस पैंतीस हज़ार रुपये में भी यूज़ करते हैं। बारह एन फैब्रिकेशन प्रोसेस पर है, two point zero five octa core की स्पीड है, माली जी फिफ्टी सेवन का जीपीयू है, L P D D R four X का रैम है एट जी बी का, और U F S two point one का या टू का स्टोरेज होगा हमारे infinix के Note 12 VIP में। और वहीं पर Redmi Note 10 Pro की अगर बात करते हैं तो ये Snapdragon seven thirty two G eight N M fabrication process के साथ आता है, two point three gigahertz octa core की स्पीड है, एड्रीनो 618 का जीपीयू देखने को मिल जाता है। ऑल्दो दोनों ही फोन जो है वो एंड्रॉइड 12 पर हैं। जो Redmi Note 10 Pro जब लॉन्च हुआ था एंड्रॉइड 11 था, लेकिन अपडेट हो चुका है रेड जो एंड्रॉइड 12 पर। एम आई यू आई 13 हमें देखने को मिलता है। वहीं पर XOS का ऑपरेटिंग सिस्टम हमें 10.6 का देखने को मिल जाता है हमारे infinix के Note 12 VIP में। अब अगर कुछ बेंचमार्क स्कोर्स की बात करते हैं तो हमने N two two benchmark score जब रन किए, अनएक्सपेक्टेडली मेरी एक्सपेक्टेशन ये थी कि शायद हमारा जो स्नैपड्रैगन 732G है ना वो ज़्यादा बेहतर काम करेगा, लेकिन जब हम बेंचमार्क स्कोर्स को रन करते हैं तो जो N two two benchmark scores हैं वो Infinix Note 12 VIP पहले रन करता है और 3,41,000 का स्कोर करता है अराउंड, और वहीं पर 3,35,000 के अराउंड जो है वो आपको score Redmi Note 10 Pro करता हुआ मिलेगा। बाकी डे टू डे और कैजुअल यूजेस की बात करूं तो ज़्यादा डिफरेंस मैंने फील नहीं किया। एप्लीकेशन लोडिंग टाइम और जो हमारे पास जो इन रैम मेमोरी है वो ठीक देखने को मिलती है। ऑल्दो इन रैम मेमोरी की अगर बात की तो भाई पाँच जी बी के एक्सटेंडेबल रैम का ऑप्शन हमें infinix के Note 12 VIP में मिलता है, तीन जी बी का हमारे Redmi Note 10 Pro में है। गेमिंग Performance की बात करते हैं तो यहाँ पर Redmi Note 10 Pro जो है वो कंसिस्टेंट होगा। एक तो 40 FPS को बड़े अच्छे तरीके से हैंडल कर लेता है, जो फायर कनेक्टिविटी है वो ज़्यादा बेहतर है। और इन जो infinix का Note 12 VIP है इसमें मुझे हीटिंग इशू देखने को मिले हैं। ऑल्दो एसी वाले कमरे में, ठंडे कमरे में होंगे तो आपको ज़्यादा इशू नहीं होंगे, लेकिन अगर आप एक ऐसे कमरे में जहाँ पर रूम कूलर या कोई और मतलब आपको थोड़ा सा वार्म टेम्परेचर है अबव देन 30 डिग्री सेल्सियस है, तो ये फ़ोन हीट होता हुआ मिला है। अमूमन ये तब हीट होता है जब हम लोग आउटडोर सैंपल्स रिकॉर्ड करते हैं, तो आ, मैंने अनबॉक्सिंग में भी मेंशन किया था, इवन मुझे अब भी जो है ना वो इसमें हीटिंग इशू देखने को मिले हैं। हमने सीपीयू थ्रॉटलिंग टेस्ट भी रन किया दोनों ही फ़ोन्स के अंदर। जो Redmi Note 10 Pro Snapdragon 732G है वो काफ़ी ज़्यादा कंसिस्टेंट रहा फ्रेम्स के अंदर। फ्रेम ड्रॉप थोड़े से देखने को मिल रहे थे मुझे सीपीयू थ्रॉटलिंग टेस्ट में हमारे MediaTek Helio G96 के साथ। और अगर गेमिंग को ही कंसीडर करना है तो G96 आपको ईजीली बिलो देन 40 के मिल जाता है। वही Performance है यहाँ पर जो कि हमें G96 की Note 12 VIP मिल रही है। तो गेमिंग Performance के हिसाब से 40 FPS कंसिस्टेंट रखता है हमारा Redmi Note 10 Pro। Even जो गेमिंग का साउंड है वो भी मुझे ज़्यादा बेहतर देखने को मिला है और स्टीरियो साउंड भी जो है वो ज़्यादा बेहतर देखने को मिला है Redmi Note 10 Pro में। तो performance up to you. MIUI 13 में बग्स होते हैं, ये तो सबको पता है, और उसके साथ साथ infinix की यूआई में प्रॉब्लम ये आती है कि आपको एक तो बहुत सारे ब्लॉटवेयर्स मिलते हैं, कुछ ऐसा चलने के बाद स्लो भी हो जाती है, ऑप्टिमाइज नहीं रहती। तो infinix को अपनी यूआई पे बहुत काम करने की ज़रूरत है। वहीं पर Xiaomi को अपनी MIUI 13 की जो ये ग्लोबल रोम है इसके ऊपर काम करने की ज़रूरत है जो बग्स देखने को मिलते हैं। उसके अलावा कॉल डायलर की बात करता हूं तो जो Infinix Note 12 VIP है ये अपने ही डायलर के साथ आता है XOS के, जहां पर आपको कॉल रिकॉर्डिंग के ऑप्शन मिल जाती है। अब वहीं पर गूगल डायलर मिलता है Redmi Note 10 Pro में, जहां पर आपको जो है कॉल रिकॉर्डिंग जरूर मिलती है, बट ये ऑपरेटर वाली कॉल रिकॉर्डिंग है, ईमानदार कॉल रिकॉर्डिंग है, वो आपको देखने को मिलेगी। 4G aggregation, carrier aggregation की बात करते हैं तो डुअल बैंड सपोर्ट करता है हमारा Redmi Note 10 Pro, वहीं पर सिंगल बैंड सपोर्ट करता है हमारा Infinix का Note 12 VIP। कुछ स्पीकर क्वालिटी की बात करते हैं तो डुअल स्पीकर क्वालिटी दोनों ही फ़ोन्स के अंदर है, बट जो स्पीकर क्वालिटी है वो मुझे Redmi Note 10 Pro की ज़्यादा लाउड और क्रिस्प मिली, बोल्ड मिली as compare to Infinix Note 12 VIP। ये वाले क्लिप आप चेक करें, आपको डिफरेंस ज़रा फील होने वाले हैं। अगर बैटरीज की बात करते हैं तो Infinix Note 12 VIP 4500 mAh की बैटरी विद 120 वाट की fast charging के साथ आता है, जो कि बहुत बड़ा एडवांटेज है इस प्राइस सेगमेंट में, इस चार्जर के साथ, इस चार्जिंग स्पीड के साथ मायने रखता है। कंपनी क्लेम करती है कि भाई आपको 17 मिनट में फुली चार्ज मिलेगा, बट डिपेंड करता है कि आप किस इन्वायरमेंट में कर रहे हो। हम लोगों ने इसका चार्जिंग टेस्ट किया है, below than 30 degree Celsius voltage हमारे ठीक थे। कंपनी ने 17 मिनट क्लेम किया था, हमारे टेस्ट में ये 27 मिनट में चार्ज होता है, 4500 एम एच को चार्ज करता है। उस तरीके से मैंने एक दो वीडियोज़ और भी देखी पाकिस्तानी tech कंटेंट क्रिएटर्स की, जहाँ पर ये 22 से 25 मिनट लेता हुआ जा रहा था। तो डिपेंड करता है कि आप किस इन्वायरमेंट से जो है वो चार्ज कर रहे हैं, लेकिन मायने रखता है भाई कि आपको जो है ना अंडर थर्टी मिनट्स आपको एक फ़ोन जो है फुली चार्ज होता हुआ मिल रहा है। वहीं पर Redmi Note 10 Pro की बात करते हैं तो यहाँ पर पाँच सौ एम एच ज़्यादा है, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, लेकिन तैंतीस वाट की fast charging मिलती है। चार गुना ज़्यादा हमें Infinix के फ़ोन में मिलती है। सवा से डेढ़ घंटा ले जाता है चार्ज होते हुए। स्क्रीन ऑन टाइम की बात करते हैं तो Redmi Note 10 Pro को थोड़ा सा एडवांटेज होगा। एक तो आपको जो है पाँच सौ एम एच ज़्यादा मिल रहा है, दूसरा थोड़ा सा स्नैपड्रैगन का हार्डवेयर है, कम पावर है, कम फैब्रिकेशन प्रोसेस पर है, तो बैटरी ज़रा कम कंज्यूम करेगा कंपैरेटिवली Infinix फ़ोन। लेकिन Infinix के फ़ोन को हम चार्जिंग टेक्नोलॉजी पर जो है वो एडवांटेज देना चाहेंगे। ये तो बात होगी बाकी सारे comparison की। हमने जो कैमरा कैमरा के ऊपर कैप्शन इसलिए लास्ट में डाल रहे हैं कि हम लोगों ने बहुत ज़्यादा डिटेल में इसको कवर किया था। जब हम लोगों ने एडिट करने में डाला तो पता लगा कि वो एक डेडिकेटेड वीडियो बन सकती है। कैमरा रिव्यू की अगर आप डिटेल में लेना चाहो तो मुझे ज़रूर comment section में शेयर करो। हम लोग बस अभी थोड़ा सा समअप करेंगे इसको। आ, दोनों ही फ़ोन जो है आ, वो फ्रंट साइड पर सिंगल कैमरा 16 मेगापिक्सल के लेके आते हैं। 2K की वीडियो हमारा Infinix का फ़ोन रिकॉर्ड कर सकता है मैक्सिमम, और 1080p 30 FPS हमें Redmi Note 10 Pro में मिलती है। अब ये वाला क्लिप आप अगर देखेंगे तो यहाँ पर Redmi Note 10 Pro ज़्यादा बेहतर काम करता हुआ नजर आया। ऑल्दो जो रेड कलर है उसको थोड़ा सा ओवर सेचुरेटेड जरूर कर देता है, आ, लेकिन डिटेल अच्छी मेंटेन रखता है, काफ़ी हद तक नेचुरल रहता है, स्टेबलाइज भी ज़्यादा नजर आया। हालांकि Infinix के फ़ोन में डेडिकेटेड एक स्टेबलाइजेशन मोड मिलता है जो कि बिल्कुल भी ऑप्टिमाइज नहीं है।
आगे चल के मैं उसकी बात करता हूँ। Infinix का फ़ोन जो है कलर्स को वॉश्ड आउट कर देता है, डिटेल अच्छी मेंटेन नहीं कर पाता। इस तरीके से 2K की और 1080p 30 FPS की वीडियो को कंपेयर करते हो तो यहाँ भी आपको डिफरेंसेस देखने को मिलेंगे। अगेन कलर वॉश्ड आउट है infinix के फ़ोन में फ्रंट कैमरा में, और Redmi Note 10 Pro जो है वो कलर में काफ़ी कंसिस्टेंट और मेंटेन रखता है कलर्स को। इस तरीके से अगर हम लोग नाइट मोड की बात करते हैं, अब यहाँ पर मैंने स्टेबलाइजेशन मोड ऑन रखा हुआ है। यही बात मैं कर रहा था कि स्टेबलाइजेशन मोड ज़रा ऑप्टिमाइज नहीं है। आप देखेंगे तो infinix का फ़ोन बहुत ज़्यादा नॉइजी डायलॉग प्रोवाइड कर रहा है, हालांकि redmi के फ़ोन में कोई भी डेडिकेटेड स्टेबलाइजेशन मोड नहीं है, लेकिन डिटेल अच्छी मेंटेन की हुई है। इस तरीके से जैसे ही मैं स्टेबलाइजेशन मोड infinix के फ़ोन में ऑफ करता हूँ तो कुछ डिटेल बेटर हो जाती है as compare to dedicated stable mode. तो मैं ये कहूँगा कि infinix को ऑप्टिमाइज़ कर देना चाहिए फ्रंट कैमरा में। Infinix के फ़ोन को फ्रंट पर फ्लैश लाइट का भी एडवांटेज आता है, अगर आप लो लाइट में कोई वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं तो फ्लैश लाइट से आप रिकॉर्ड कर सकते हैं, जो कि मेरे हिसाब से एडवांटेज आता है infinix के फ़ोन को। इस तरीके से फ्रंट कैमरा की अगर हम लोग पिक्चर्स की बात करते हैं तो यहाँ भी डिटेल मुझे Redmi Note 10 Pro में ज़्यादा बेटर मिली, चेहरे की डिटेल अच्छी है। इस तरीके से एच डी आर मोड की अगर बात करते हैं तो वो भी मुझे Redmi Note 10 Pro में ज़्यादा बेटर देखने को मिला। रियर की डिटेल की बात करते हैं तो वो भी मुझे Redmi Note 10 Pro में ज़्यादा बेटर देखने को मिला है। बात करते हैं कुछ हम लोग पोर्ट्रेट्स की फ्रंट साइड की, तो very natural in Redmi Note 10 Pro। Infinix का फ़ोन कंसिस्टेंट कलर्स को प्रोड्यूस नहीं कर पाता, कहीं ना कहीं एजेस को नहीं प्रोड्यूस कर पाता, कहीं ना कहीं जो है वो कलर्स को नहीं प्रोड्यूस कर पाता और ओवर एक्सपोज कर देता है कई बार इमेजेस को। तो ये मुझे इशू देखने को मिले हैं infinix के फ़ोन में। रियर कैमरास की बात करते हैं तो दोनों ही फ़ोन 108 मेगापिक्सल का मेन सेंसर लेके आते हैं। एफ वन पॉइंट सेवन का अपर्चर हमें infinix के फ़ोन में मिलता है, एफ वन पॉइंट नाइन का हमें मिलता है हमारे Redmi Note 10 Pro में। अल्ट्रा वाइड सेंसर तेरह मेगापिक्सल का infinix के फ़ोन में, आठ megapixel Redmi Note 10 Pro में। उसी तरीके से पाँच मेगापिक्सल का macro sensor Redmi Note 10 Pro का है, जो कि हमें infinix के फ़ोन में तो मैक्रो सेंसर मिलता ही नहीं है। आ, बाकी हमें infinix के फ़ोन में जो है वो एक डेप्थ सेंसर देखने को मिलता है, जो कि हमारे यहाँ पर दो मेगापिक्सल का रखा गया, दो मेगापिक्सल का हमारे Redmi Note 10 Pro में देखने को मिल जाता है। Redmi Note 10 Pro rear side से फोर के थर्टी एफ पी एस तक की वीडियोस को रिकॉर्ड कर सकता है। बट ये वाला क्लिप आप देख रहे हैं दोनों ही फोन के अंदर डेडिकेटेड हम लोगों ने जो है स्टेबल मोड ऑफ किया हुआ है। यहाँ पर ten eighty P thirty F P S में दोनों ही फोन एक ही जो है लेवल पर रखे हुए थे। Infinix का फ़ोन शेकी रहा और थोड़े से इमेजेस को ज़रा कम डिटेल प्रोवाइड करता रहा वीडियोस में। इसी तरीके से अगर बात करते हैं स्टेबल मोड की तो यहाँ भी मुझे डिटेल जो है stabilised image Redmi Note 10 Pro में मिले, ऑल दो थोड़ा सा पिलाहट वाली साइड पे चला जाता है, सैचुरेटेड सैचुरेशन वाली साइड पे चला जाता है, आ, लेकिन infinix का फ़ोन थोड़ा सा ओवर एक्सपोज या वाइटेस्ट ऑन में रहा है रियर कैमरा में। 2K की और 1080p 60 FPS को हम लोगों ने कंपेयर किया तो यहाँ पर 1080p 60 FPS Redmi Note 10 Pro में ज़्यादा डिटेल कैप्चर कर लेता है as compare to 2K video. तो यहाँ पर 1080p 60 FPS और 4K 30 FPS का एडवांटेज आता है Redmi Note 10 Pro को। इस तरीके से अगर कंपेयर करते हैं कुछ 108 मेगापिक्सल की पिक्चर को तो यहाँ पर डिटेल जो है वो हमें infinix का फ़ोन ज़्यादा अच्छी प्रोवाइड करेगा। 15 से 16 एमबी की पिक्चर कैप्चर करता है तो यहाँ पर डिटेल ऑब्वियसली बात ज़्यादा मिलेगी। 12 एमबी तक, 13 एमबी तक जाता है, डिपेंड करता है आप कौन सी कंडीशन में जो है पिक्चर को कैप्चर कर रहे हो। Redmi Note 10 Pro तो हम लोगों ने दो कंडीशन में चेक किया तो यहाँ पर हमें जो Redmi Note 10 Pro में डिटेल उतनी नहीं मिली जितनी infinix का फ़ोन कैप्चर कर लेता है। नॉर्मल पिक्चर्स की बात करते हैं। अब ये वाली पिक्चर जो है विदाउट एच डी आर मोड है, ओवर एक्सपोज रहा है हमारा infinix का फ़ोन। redmi ने थोड़ा बहुत मेंटेन किया, जैसे एच डी आर मोड ऑन करते हैं तो यहाँ पर एच डी आर मोड में भी redmi में डिटेल मुझे ज़्यादा देखने को आ, मिली है। उसी तरीके से मेन पिक्चर्स के साथ साथ अल्ट्रा वाइड सेंसर की क्वालिटी को कंपेयर करते हैं तो तेरह मेगापिक्सल का जो फील्ड ऑफ व्यू वो ज़रा कम है, वन फिफ्टीन डिग्री का होगा। फील्ड ऑफ व्यू भी Redmi Note 10 Pro में आठ मेगापिक्सल में ज़्यादा देखने को मिला, डिटेल भी मुझे ज़्यादा देखने को मिली। इसी तरीके से अगर बात करते हैं कुछ हम टू एक्स जूम के बाद, तो यहाँ पर detail Redmi Note 10 Pro ज़्यादा मेंटेन कर लेता है as compare to Infinix phone. इसी तरीके से अगर हम लोग कंपेयर करते हैं कुछ कलर रिप्रोडक्शन क्लोजअप शॉट्स को मेन सेंसर से, तो यहाँ पर जो सैचुरेटेड है Redmi Note 10 Pro, but detail अगर आप देखेंगे तो आपको जो है Redmi Note 10 Pro ज़्यादा बेटर कैप्चर करता हुआ नजर आएगा as compare to Infinix phone. और Redmi Note 10 Pro का जो मैक्रो सेंसर है वो क्लियरली पचास पचास हज़ार से ऊपर के जितने भी फ़ोन है सबको कम्पीट करता है। एक तो इस मैक्रो सेंसर से आप वीडियो भी रिकॉर्ड कर सकते हो, अगर आप एक ऐसे पर्सन हो जिसको बहुत ज़्यादा क्लोजअप शॉट से वीडियो रिकॉर्ड करनी है तो आपको एडवांटेज देगा Redmi Note 10 Pro, जो कि आपको Infinix का फ़ोन देने वाला नहीं है। इसी तरीके से मैक्रो शॉट्स के अंदर भी जो डिटेल है, जो पिक्चर आप Redmi Note 10 Pro से कैप्चर कर सकते हो, Infinix का फ़ोन वो डिटेल आपको प्रोवाइड करने वाला नहीं है। तो यहाँ पर मैक्रो शॉट का भी एडवांटेज आता है। रियर पोर्ट्रेट्स की बात करते हैं तो अगेन यहाँ पर जो कंसिस्टेंसी है वो मुझे Infinix के फ़ोन में नहीं मिली। Infinix का फ़ोन कभी ना कभी तो अच्छी पिक्चर ज़रूर प्रोवाइड करता रहा है, नो डाउट अच्छी पिक्चर्स प्रोवाइड करता रहा है। थोड़ा सा बहुत गुलाबी टोन की तरफ भी कभी कभी चला जाता है, कभी कभी जो है ना वो एक्सपोजर ओवर एक्सपोज भी कर देता है। लेकिन Redmi Note 10 Pro ज़रा कंसिस्टेंट रहा है हमारा पोर्ट्रेट शॉट्स में भी। स्लो मोशन दोनों ही फोन्स के रियर साइड से 120 फ्रेम पर सेकंड भी मिल जाता है, जहां पर जो 1080p resolution मिलती है, लेकिन redmi के फ़ोन में आपको 720p 1080p setting करने का ऑप्शन मिल जाता है, लेकिन यहाँ पर आपको Infinix के फ़ोन में देखने को नहीं मिलता। तो फ्रेम यहाँ पर Redmi Note 10 Pro के स्लो मोशन में ज़्यादा बेहतर होंगे as compare to Infinix phone. और अगेन 240 FPS भी दोनों फ़ोन के अंदर मिल जाते हैं, लेकिन 240 FPS वाले क्लिप को आप Infinix के फ़ोन में एडिट नहीं कर पाओगे, redmi में एडिट कर पाओगे। 240 FPS 720p पे रिकॉर्ड करते हैं, डिटेल उतनी नहीं होगी, लेकिन एडवांटेज यहाँ पर अगेन मैं देना चाहूँगा हमारे Redmi Note 10 Pro को। ओवरऑल ये था comparison, हमने आप लोगों को बता दिया कि कौन सा फ़ोन किस कैटेगरी में बेटर है। डिटेल में अगर camera comparison देखना चाहो तो वो मुझे comment section में जरूर शेयर कर देना। अब फाइनल कंक्लूजन की बात करता हूँ। फिंगरप्रिंट सेंसर वैसे दोनों ही फोन्स के ठीक काम करते हुए नजर आते हैं, फेस अनलॉक भी ठीक है, बाकी सारी चीज़ों को मैंने कवर कर लिया है। Redmi Note 10 Pro थोड़ा सा ओल्ड डिज़ाइन ज़रूर है, लेकिन इन हैंड फील ज़रा आपको ईजिली देगा, थोड़ा सा चौड़ा रहेगा हमारा Infinix का फ़ोन। लेकिन Infinix का फ़ोन एक लेटेस्ट डिज़ाइन प्रोवाइड करता है, 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट प्रोवाइड करता है। डिस्प्ले में उतना बेटर नहीं है विजुअल एक्सपीरियंस जितना Redmi Note 10 Pro का बेटर होगा, सिर्फ 120 वाट और डिज़ाइन के ऊपर अगर लेना है तो आप Infinix के फ़ोन की तरफ जा सकते हो। लेकिन अगर आपको एच डी आर कंटेंट कंज्यूम करना है, डिस्प्ले ब्राइटर चाहिए, डिस्प्ले अच्छा चाहिए, गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन चाहिए और साथ के साथ कैमरा अच्छा चाहिए, Performance स्नैपड्रैगन की आपको मिलती है, ये आप एडवांटेज जो है Redmi Note 10 Pro को हम लोग देंगे और आप इस वजह से ही Redmi Note 10 Pro की तरफ जा सकते हो। और एक और आठ जी बी दो सौ छप्पन जी बी का एडवांटेज Infinix के फ़ोन को जाता है, जो कि छः जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी हमें Redmi Note 10 Pro में मिलती है, लेकिन प्राइस का भी थोड़ा सा डिफरेंस है। तो ये चीज़ आप लोगों ने देख लेनी है। आपकी क्या चॉइस रहेगी, do let me know in comment section. मैं अगेन कहूँगा कि still this phone is king in the price segment. और किसी फ़ोन के साथ आप Infinix के इस फ़ोन को कंपेयर करना चाहते हैं, ये मुझे comment section में जरूर शेयर कीजिएगा। I will try my best कि वो comparison भी मैं आपको अपने चैनल पर दे दूँ। सो आज की वीडियो में इतना ही, मुलाकात होगी नई वीडियो में किसी नई अनबॉक्सिंग, किसी नए रिव्यू, किसी नए comparison के साथ। तब तक मुझे दें इजाज़त। मैं हूं लिबास mastech से, पाकिस्तान पाइंदाबाद, अल्लाह हाफिज़।